मुवी की शुरुआत में हमें जैक राइन नाम का एक सक्स दिखाय जाता है जैक राइन C.I.A. से रिटार एनलिस्ट है और अब वो यूस नेवल अकेडमी में पढ़ाता है से लाइन जैक अपनी वाइफ कैथी और बीटी शैली के साथ चुटियों पर लंडन आया हुआ है जैक राइन एक वर्क हॉलिक है और वो रेकेशन में भी काम में बिजी है वो यहाँ पर रॉयल नेवल अकेडमी में एक लेक्चर लेकर वापिस अपनी फैमिली के पास आ रहा था और कैथी और शैली बुकिंगम पैलेस के पास साइट सीन कर रहे होते है शैली वहाँ मौझद बिटिश रॉयल गार्ड को देकर बहुत इंप्रेस होती है तो कि शैली उसके सामने डांस करती है उसे बात करने का ट्राइ करती है पर वो इवन पलक तक नहीं जपका था कैथी बताती है कि इन्हें ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है यह दोनों फिर जैक के तरफ बढ़ते हैं पर यहां जुराई भी एक कैव में कुछ टेरिस्ट मौजूद थे दरसल यह IRA की टेरिस्ट है IRA यानि की Irish Republican Army इनमें कैविन, ड्राइवर, शौन मिलन और उसका भाई पैट्रिक था यह यहां पर British Secretary of State for Northern Ireland Lord Holmes को किडनाप करने के लिए आयो है Lord Holmes British Royal Family से बिलॉंग करते हैं और कैविन उसके गुरूप को पता था कि Lord Holmes अपनी बीव बच्चों के साथ यहां से गुजरेंगे कैविन को उसकी एक साथ ही रेडियो पर बताती है कि Lord Holmes पहले से निकल चुके हैं तो यह टेरिश्ट गन लोड करके रेडियो जाते हैं और Lord Holmes की गाड़े को देखते ही उसको फॉलो करने लगते हैं और फिर अपने अपने मास्क पैन लेते हैं वही जेक राइन स्ट्रीट क्रॉफ करके अपने बीवी बच्चों तक पहुचने वाला था जब Lord Holmes की कार इस एरिया को क्रॉस कर रही होती है तभी यहाँ पर खड़ी एक कैब जिसको Kevin की साथ ही चला रही थी वो और Kevin अपने पर कैब से Lord Holmes की कार को ब्लॉक कर देते हैं और Sean और उसके साथ ही जल्दी से बाहर आकर Lord Holmes की कैब को घेर लेते हैं Sean जल्दी से एक बाहर को कैब के नीचे फिट कर देता है दोर से राएं ये सब देख लेता है और Kathy और Sally को जमीन पर जुब जाने को कहता है और तभी यहाँ एक जोड़दार ब्लास्ट हो जा पाए Sean और उसके साथ ही फाइरिंग स्टार्ट कर देते हैं अब Lord Holmes का ड्राइवर और उनका बॉड़ी गाड़ मारे जा जुके हैं Sean Lord Holmes को बाहर निकलने को कह पा है और गाड़ी पर गूलिया चलाता है पर अब राएं से रुका नहीं जाता वो जाके Sean Miller को डिसार्म कर देता है और उसकी पिस्टल ले ले लेता है पर एक टेररिस्ट राएं को गोली मार देता है पर राएं ज़्यादा जखमी नहीं होता Patrick यहां से भागने का ट्राइ करता है तो राएं उसे शूट कर देता है अब यहां पर दो Royal Guards दोड़ कर आ रहे होते हैं तो बाएं टेररिस्ट, Sean और उसके मरेवई भाई Patrick को यहीं छोड़कर भाग जाते हैं और फिर Sean को गिरस्तार कर लिया जाता है Sean अपने मरेवई भाई को देखकर बहुत दुखी होता है और वो Ryan को नफरत बरी निगाहोते देखता है फिर Ryan को गोली डगनी की वज़े से काफी तकलिफ हो रही होती है और वो बेहोश हो जापा है और फिर उसे हॉस्पिटल ले जाए जापा है नेक्सीन में दिखाए जापा है कि टीवी पर निउस चल रही होती है इस हमले की उपर और Ryan की बहादुरी की उपर इस निउस को बाकी बचे को टेर्रिस्ट देख रहे होते हैं और वहीं पर C.I.A. Headquarters में मौझूद Senior Officers भी फिर Ryan को जब होश आजाता है तो उसके पास उसकी वाइफ कैथी बैटी थी और डूर के पास उसकी बेटी उसे हाई बूलती है कैथी बताती है कि शैली तुमसे बहुत प्यार करती है और वो पूरे टाइम तुमारे होश में आने का इंतजार कर रही थी वहीं दूसरी तरह Sean को इंटेर्विट किया जाता है मगर वो कुछ नहीं बताता वही Kevin अपने साथी Jimmy को खहता है कि Sean हमसे गदारी नहीं करेगा वो अपने भाई की मौत को जाया नहीं जाने देगा और फिर ये लोग आगे की प्लैनिक करते हैं इसके बाद नेक सीन में दिखाया जाता है कि Kevin जब टीवी देख रहा होता है तो चार्री नाप का आदमी उसके घर आता है और उसके साथ ही Kevin के घर को घेर ले पें पर Kevin चार्री को मार देता है और उसके साथियों को भी और वहीं दूसरी और Jimmy को एक लड़की उसके बैडरों मार देती है जो कि उससे एक बार में मिली थी और फिर वो लड़की Kevin की कार में आकर बैठ जाती है यानि जिम्मी को भी केविन नहीं मरवाया था वैसे जिम्मी और चारली केविन के साथ ही थे मगर इनके एरादे केविन के तरफ वाइलन नहीं थे और इसी कारण ये केविन का साथ देने से इंकार कर रहे थे तो केविन ने इन्हें मरवा दिया इसके बाद हॉस्पिटल में जैक राइन से यूएस कंसिलिट का रिप्रेजेंटेटिव और लंडन पिलोस के आफिसर मिलने आते हैं और उसकी बहादुरी पर उसे शाबासी देते हैं जैक को बताया जाता है कि केविन IRA गुरुप का लीडर है और ये गुरुप काफी वाइलेंट है और शौन बहुत खतरनाक आदमी है इनकी विचार धारा नॉर्धन आइलेंड में ब्रिटिश रूट के खिलाफ है इसके बाद नए सिन में दिखाया जाता है कि लॉर्ड होम्स राइन और कैथी को इनफॉर्म करते हैं कि कॉंग्रेचलेशन हर मैजिस्टी ने मिच्टर राइन को नाइट कमार्डर के उपादी देने की इच्छ है जता ही है इस बाद शॉन को फिर कटगरे में बुलाय जाता है और राइन को शॉन के ट्रायर के दोरान एज़ विटनेस बुलाय जाता है पर डिफेंस लॉयर राइन पर काफी गंबीर आरूप लगाता है कि मिस्टर राइन अपने बिना सोचे समझे मेरे क्लायन मिस्टर शॉन पर गोली कैसे चलाई जबकि वो वहाँ पर पर पेरिस्टरेंट को बचाने के लिए दोड रहे थे तो इस पर राइन टॉंट करता है कि हाँ जरूर वो भी मास्पैन कर दिन दहाड़े जैसे कि बाख की टेरिस्ट में पहनी थे डिफेंस लॉयर राइन पर और भी जोटे आरूप लगाता है मगर राइन अपने बयाँ पर अटल था कि मैं कोई हत्यारा नहीं हूँ मैंने सिर्फ एक टेरिस्ट को मारा था किसी बेकुसूर को नहीं फिर लॉयर एक और सवाल पूछता है कि मिश्टर राइन क्या आप अभी भी CIA के लिए काम करते हैं इस पर राइन मना कर देता है शौन राइन पर काफी बढ़कता है और कहता है कि मैं अपने भाई की बहुत का बदला तुमसे जरूर लूँगा अब शौन को उमर कैथी सजा हो जाती है और राइन और कैथी अपने घर लोटाते हैं नेक्स डे कैथी राइन को खुशकबरी देती है कि वो प्रेगनेट है और ये सुनकर राइन और शेली बहुत खुश होते है वही जेल में दखाया जाता है कि शौन एक निउस्पर पर देख रहा होता है और काफी खुशा होता है क्योंकि उसमें राइन की फोटो थी और राइन को हीरो कहा जा रहा था अब अथोरिटीज को फुल बरोसा था कि शौन के साथ ही उसे चुडाने की कोशिश जरूर करेंगे शौन को अलबानी जेल में शिफ्ट कर रहे होते हैं तो अथोरिटीज काफी अलटनेस के साथ चुपचाप शौन को ले जाते हैं पर केविन को उसका पता लग जाता है ये जानकारी इनने डैनिस कूली नाम के आदमी से मिलती है जो कि रेयर बुक्स का डेलर है वैसे दो लेकिन यहाँ पर आयरे के लिए इनफॉर्मर है वो अब रॉबर्ट हाइलेंड के पास दूसरी जीन तक पहुचाने की जिमिदारी थी और ये एक जगे जाकर ब्रिज के पास रुखते हैं तो शौन के आदमी आकर आगे और पीछे से गाड़ियों को उड़ा देते हैं और फिर ब्रिज के ऑपरेटर को गन पॉइंट पर लेकर प्रिजन वेन का दोर खुलवा लेते हैं शौन के साथी पुलिस वालों को वेन से बाहर निकलकर जमीर पन लेटने को कहते हैं और केविन शौन को आजाद करा देता है रॉबर्ट हाइलेंड भी आइरिश था तो केविन से कहता है कि तुम आइरिश होकर इन ब्रिटिशर्स के लिए काम कर रहे हो तो अपने देश और अपने लोगों के साथ कर्दारी कर रहे हो केविन शौन को गन दे देता है और फिर अपनी बढ़ाद निकाले लें हाइलेंड और बागी ओफिसर और ब्रिच ओपरेटर को मार देता है और फिर केविन और इसकी टीम यहां से चली जाती है इसके बाद हमें दिखाए जाता है कि राइन और उसकी फैमिली वापस यूएज जाने की प्लैनिक कर रहे होते है तो C.I.A. की दो हाई लेविल ओफिसर राइन के पास आकर शौन के बारे में बताते है कि वो आजाद हो चुका है और वो तुमसे बहुत नफरत करता है तुमने उसकी फैमिली चीनी है और वो अग तुमारी फैमिली को मानने जरूर आएगा उनमें से एक ओफिशियल राइन को फिर से C.I.A. जोइन करने के लिए के लिए कहता है दरसर इनका में मकसर था Lord Holmes के बदले अपने Irish Prisoners को British Jail से छोडवाना पर Sean Miller के दिमाग में तो सिर्फ एक ही बात चल रही थी और वो थी Jack Ryan और उसकी फैमिली को खतम करना तो वो कुछ लोगों का अपने साथ लेकर US चला जाता है इस Short Mission पर जब Ryan US Level Academy पढ़ा कर वापिस आ रहा होता है तो Ryan को वहां मौचिद एक Clark नाम के आदमी पर शक होता है Ryan ते ते चलने लगता है तो Clark उसका पीछा करता है और यहां एक कार में एक लड़की भी Jack Ryan को मारने आई थी और इस लड़की का नाम Annie है और यह भी Kevin की साथ ही है जब Clark Jack को मारने के लिए पिश्टल निकालता है तो Jack उस पर धावा बोल देता है दौनों में जमकर हाता पाई होती है और Clark Jack को जब शूट करने वाला होता है तभी US Marines के साजिंटs Clark को शूट कर देते हैं और वो लड़की Annie अपने गाड़ी लेकर यहां से भाग जाती है अब Jack Ryan को पता है कि उसके बीबी बच्चे भी खत्रे में है तो वो गाड़ी लेकर जल्दी से यहां से निकल जा पाए वहीं Sean और उसके साथ ही Shelly पर नजर रग रहे होते हैं जब कैथी Shelly को पिक अप करके अपने साथ ले जाती है Sean उनकी गाड़ी का पीछा करता है Jack Ryan कैथी को अलर्ट करने के लिए बार-बार कॉल करता है पर कैथी अपने हॉस्पिटल से कॉल में बिजी थी पर एंड में कॉल लग जाती है जब कैथी को बताता है कि जलदी से सबसे पास के पुलिस स्टेशन पहुँच जाओ कैथी अपने बगल वाली गाड़ी में Sean को देख लेती है जो कि इन पर अटेक करने वाला भा तो कैथी अपनी कार को फुल स्पीड में दोड़ा पी है पर उसकी कार आउट ओफ कंट्रोल होकर एक कंक्रीट बैरियर में क्रेश हो जाती है और से देखकर Sean को बहुत सबुन मिलता है और उसे लगता है कि कैथी और उसके बीटी का काम तमाम हुआ वहीं Jack Ryan ट्रैफिक में पुसा था वह क्रेश के बाद के उठते हुए दुएं को देकर घबरा जाता है पर कैथी और शेली को एयर लिफ्ट करके हॉस्पिटल ले जाता है फिर डॉक्टर राइन को बताता है कि कैथी जल्दी से रिकवर हो जाएगी और उसकी प्रेगनेसी भी सेफ है पर शेली की हालत काफी नाजुक है और बचने के चांसे 50-50 है राइन फिर कैथी के पास आकर कैथी को दिलासा देता है कि शेली जल्दी रिकवर हो जाएगी और राइन अपनी बीटी के हालत देकर अब आग बुगला हो रहा है पर थोड़ी ही दिर बाद डॉक्टर आकर राइन को गुड़ न्यूस देते हैं कि अब शेली खतरी से बाहर है अब जैक काफी गुसे में है और वो फैसला करता है कि वापिस सी आई में जाकर काम करने का हाला कि वाइफ एडमिरस जेम्स ग्रियर ने उसे पहले ही न्योता दिया था फिर से C.I.A. में काम करने का पर तब तो जैक राइने मना कर दिया था पर अब वो कैसे भी करके शौन तक पहुशना चापा है यहां C.I.A. में मार्टी केंटर नाम का आदमी है जो कि IRA की टेरिश्ट ग्रूप में कारी के साथ वहां रेड मारती है और सभी टेरिश्ट को पकड़ लिया जाता है अगले सीन में राइन अपने काम से जब ठक हार कर अपने मूद होने के लिए आया तो उसे एक फ्लेश वेक आने लगता है इस पर राइन ने पहले कभी ध्यान नहीं दिया था जिसमें जब क्लार को मार दिया गया था तो सामने एक गारी में एक लड़की कार से निकल रही थी राइन को शक होता है कि वो लड़की सस्पीशियस है और वो लड़की लंडन धमाके के दोरान भी वहां पर कार में मौझूद थी राइन जब्दी से आकर अपनी टीम के सामने बताता है कि जिमी जो कि IRA का वाइस कमेंडर था वो उसी रात मारा गया जब शौन पकड़ा गया था और जिस रात जिमी मारा गया था उस रात को वो एक होटल में एक लड़की के साथ था जिसके लंबे सुनहरे बाल थे और जैक राइन अपनी टीम को उस लड़की की फोटो दिखाता है और कहता है ये लड़की बहुत सच्पीसियस है तोकि मैंने से लंडन अटैक के वक्त और मुझ पर जब हमला हुआ तो आनो टाइम इसको देखा है अगर ये मिल जाए तो IRA के टेरिष्ट भी मिल जाएंगे इसके बाद हमें अफरीका में एक केम दिखाय जाता है जहां पर शौन एक हेलिकॉप्टर से आता है शौन बड़ी खुशी उसे बताता है कि राइन और उसकी बीम बच्चे मारे गई मगर अफसोस है कि अभी भी राइन जिंदा है मगर केविन रिपोर्ट करता है कि राइन की बीबी और बच्चे अभी भी जिंदा है उन्हें बचा लिया गया है और जिसे सुनकर शौन बहुत गुसा होता है वही राईन केथी को discharge करा कर अपने घर ले जाता है जहां काफी पुलिस वाले घर पर सीक्यर्टी सिस्टम को अपग्रेड कर रहे होते हैं इसके पाद रात को राईन को Sean का call आता है शोन रायन को टॉण करता है और कहता है कि सुनने में आया है कि तुम्हारे बीशी और बच्चे मरते मरते बचे हैं, मगर वो यह लोग अब ज़ादा दिन नहीं बचेंगे इस बार नहीं तो अगली बार जरूर वरेंगे तो Ryan इस पर काफी गुस्सा होता है और Sean को धंकाता है और ये सब कैती भी सुन लेती है और वो काफी घबराई हुई है फिर Ryan उसे तसलिश देता है तो कैती केती है कि मुझे नहीं पता कैसी भी करो उसे पकड़ो या मारो मैं अपने बच्ची को रोज दर के साहे में जीतावा नहीं देख सकती इसके बाद Jack Ryan एक बार में जाकर एक बुड़े आदमी से मिलता है जो कि शायद IRA का मेंबर है वो बुड़ा आदमी कहता है कि IRA के काम करने का तरीका इतना खुन खराबा वालन नहीं है वो तो इस गुरूप के कुछ लोग हैं जो खुन खराबे पर उतराए है और इस हमले की इजाज़त शान और उसकी टीम को नहीं दी गई थी और मुझे तुमारे बीबी विच्चों के लिए काफी अफसोस है शान ने जो भी किया वो गलत था मगर जो भी हो शौन एक आयरेस है और मैं शौन का पता बता अगर अपने लोगों के साथ गदारी नहीं करूँगा जिस पर रायन काफी बढ़कता है और कहता है कि मैं मेडिया को अपनी बेटी के हाला दिखाऊँगा और उनके सामने आयरे के खिलाफ कितना जहर उबरूँगा कि यूएस और इंगलेंड तुम्हारे खिलाफ हो जाएं और तुम लोग रोड पे आ जाओगे मैं तुम लोगों को बरबाद करके छोड़ूँगा और तब तक शान नहीं बैठूँगा जब तक हर एक आयरे मेंबर मारा नहीं जाता और फिर जैक राइं यहां से चला जाता है वही दूसरे तरफ हमें लीबिया के कैम्प में कुछ लोग ट्रेनी करते हुए दिखा जाते हैं राइन फिर अपनी टीम को बताता है कि ब्रिटिस सिक्रेड एजेंसी ने पता लगाया है कि लॉर्ड बोंस पर अटेक में जो आम्स यूजवे वो कदाफी नाम के आम डीलर्स के यहां से आये हैं और एजेंसी के मताबिक शौन को एक सिक शिप पर देखा गया है जो कि अफरीका जा रहा था जहां लीबिया में 182 कैम्स है और जिस शिप से शौन भागा है वो उसी दिन एक जगे पर डेक हुआ और उस डेक यार्ड के आसपास 9 बेस कैम्स हैं मगर जब भी सैटलाइट्स उन कैम्स के उपर से गुजरती है तो वो लोग वापस बेस कैम्स पे चले जाते हैं तो हमें ये नहीं पता कि वो लोग किस कैम्स में हैं राइन फिर माटी से कहता है कि उन लोगों को सैटलाइट का टाइम पता है क्यों न तुम सैटलाइट की टाइमिंग को चीज कर दो जब सेटलाइट उस बेस केंप के ऊपर से गुजरे फिर राइन एक कम्प्यूटर पर एक पिचर को जूम करवाता है तो उसे पिचर में एनी मिल जाती है नेक्स सीन में शैली को हॉस्पिटल बैड पर दिखाय चाता है शैली अब रिकवर हो रही है और जेक राइन उसे श्टोरी सुना पाए और शैली को सुला पाए इसके बाद वो बाहर वाला बुट्धा आदमी राइन से मिलता है और उसे गिफ्ट के तोर पर शैली के लिए ए मगर जब वो शैली के लाइट में शौर्ट सरकेट होता है जब एलेक्टरेशन उसे रिपेर कर रहा होता है तो उसे एक सीक्रेट केमरा मिल जाता है और वो डीलर जिसका नाम पूली है यह देख कर घबरा जाता है और वो अपना कोट पहनकर यहां से भाग निकलता है फुल पिल जाता है और अब इन्हें कंफर्म हो जाता है कि Dennis Koolie भाग कर बाकी IRA वालों के साथ मिल चुका है और इससे इन्हें Kevin के exact base का पता चल जाता है और फिर Jack Ryan ये सभी information Vice Admiral Greer को भी सौंप देता है और ये लोग इसका live footage भी देखते हैं और सब कुछ खतम होने के बाद ये लोग रहत की सांस लेते हैं इसको नए सीन में दिखाया जाता है कि Shelly discharge हो चुकी है और उसे राइन घर ले आता है और Shelly के लिए welcoming party भी रखी जाती है और इसी खुची के मौके पर Lord Holmes भी वहाँ पर मौजूद थे और ये लोग शांदार dinner करते हैं और इसी पीच Lord Holmes का एक assistant एक agent को पीछे से मार देता है और इसी वक्त राइन को Marty का call आता है और वो बताता है कि strike के field operatives को सिर्फ वहाँ पर Dennis Koolie की dead body मिली है और शायद बाकी लोग जिन्दा हैं इसकी बात हमें दिखाये जाता है कि Jack Ryan के घर की light चली गई है और Ryan को फिर शक होता है वो खिरगी से बाहर देखता है तो उसे वहाँ पर कोई निजर नहीं आता पर ये जिन्दा की बात थी तो क कि वहाँ पर security agents को होना चाहिए था Ryan उनसे contact करने के कोशिश करता है मगर वो लोग तो माली जा चुके थे Lord Holmes के assistant ने और Kevin Ours की team को Lord Holmes के यहाँ पर मौजूदगी की report दी थी तो Kevin Ours की team यहाँ पर attack करने के लिए पहुंच जाता है जैक रायन को गडवड़ का अंदाजा जाता है तो रायन को Lord Holmes के assistant पर शक होता है और रायन उसे पकड़ लेता है उस assistant के पास से एक gun मिलती है और एक डोर के पास से खोन के निशान भी फिर जैक रायन उस assistant को गुली मारता पूछता है कि कितनी लोग आ रहे हैं यहाँ पर औ जब एनी इन्हें ढूटते वें वहाँ पर पहुंच जाती है तो कैथी शॉटगन से उसे मार कर भिहोश कर देती है फिर जैक रायन वहाँ आकर शैली और कैथी को चुपा कर ऊपर के खिड़की से बहार दे आता है और पीछे के रास्ते से बेस्मेंट में पहुंच जाता ह जहाँ पर रॉबी पहले से मौजूब था फिर उस गदा नसेशिन को टॉर्चे करने पर पता चरता है कि शॉन वगेरा बोट से यहाँ पर आये हैं और वो बोट पहाड़ी के पीछे है तो रायन सभी को लेकर बोट की तरब भागने लगता है और फिर बोट लेकर यहाँ स उसमें नहीं है केविन शॉन को रायन के बजाए लॉड होम्स को ढूने के लिए चलने को बोलता है पर शॉन किसी के नहीं सुनता और वो केविन और बाकियों को मार कर रायन को चीज करता है शॉन के गुलिये चलाने रायन के बोट में आगले जाती है शॉन रायन के बोट म जेंडर पता चलता है तो वो और उसकी फैमिली बहुत खुश होती है और आप ये लोग सेफ हैं और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है